दीपा ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज हम पास्ता बनाते हैं। तो पास्ता बनाने के लिए हमने कढ़ाई रख दी। कढ़ाई में थोड़े से हमने जीरे डाल दिए। जीरे चटक गए हैं। अब इसमें हम प्याज और दो हरी मिर्ची को हमने काट के डाला है। हमने अपने टेस्ट के अनुसार डाला, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। ये अच्छे से सिक गए हैं प्याज। तो अब इसमें ऊपर से हम थोड़ी से मसाले मिलाएँगे। हमने हल्दी पाउडर, थोड़ी सी हम इसमें मिर्ची पाउडर मिलाएँगे, क्योंकि ये खाने में अच्छे लगते हैं, ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होगा और कम भी नहीं रहेगा। हम अपने टेस्ट के अनुसार मिला रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अनुसार मिलाएँ। फिर ऊपर से हम पास्ता मसाला डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ताकि ये तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए पास्ता मसाला और मसाले सारे। अब ऊपर से हम टमाटर सॉस डाल देंगे। तो हम टमाटर सॉस अपने टेस्ट के अनुसार डाल रहे हैं। तो हमने दो चम्मच टमाटर सॉस इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और ऊपर से हम इसमें पास्ता मिलाएंगे। पास्ता को हमने पहले उबाल लिया है। उबालने में हमने थोड़ी सा तेल डाला और नमक स्वाद अनुसार डाला और इसको अच्छे से अब हम इसमें मिक्स कर देंगे। इससे अच्छे से कोटिंग हो जाएगी मसाले की पास्ते के ऊपर। नाश्ता में बहुत अच्छा लगता है ये खाने में, आप लोग भी ज़रूर बना के खाइएगा। अब इसमें ऊपर से हम थोड़ी सा और नमक डाल देंगे, क्योंकि अगर थोड़ी कम रहा हो तो पानी छन गया तो निकल जाता है ना, इसलिए थोड़ी सा और नमक डाल दिए। और अब इसको हम मिक्स करके और सर्व कर लेते हैं। तो आपको हमारे पास्ता की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। हमारे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हमने इसमें धनिया नहीं डाली है, सावन के महीने में हरी धनिया नहीं खाते।